So, hello everyone, welcome to ATP Star, the super learning platform. I'm Suryabhan Singh Rajput, और आज के session में मैं आपसे कुछ बहुत ही critical points पे चर्चा करने वाला हूँ कि कैसे आप J22 में अपने marks को बहुत अच्छी तरीके से improve कर सकते हैं. तो इस वीडियो को अन्ते तक जरूर देखें, because it is gonna change your game for J22 physics. ठीक है, ठीक है, हाला कि Corona की वापस से आपको सबको पता third way वा चुकी है, तो कई बच्ची अभी setback हो चुके हैं, कि नहीं यार अभी थोड़ा इंतिजार करें, थोड़ा रुकें, पर यह setback होने का time नहीं है, यह lead लेने का time है, अगर आप अभी यहाँ पे lead लोगे, then you can obviously score a very good mark other than the competition, right, तो इस बात को आप सबसे पहले दिवान में रख लें, क्या, आप अपनी health, अपनी family की care करें, साती सात में आपको अभी setback नहीं होना है, जिन्होंने अभी थोड़े दिनों के लिए setback हो चुके हैं, बेटा वापस से back on the track हो जाओ, because the competition is going to be very high, this time itself, तो इस बात we sleeping, हम बिल्कुल भी attain नहीं कर सकते हैं, we have to be in the rolling, ठीक है, तो वीडियो के अंते तक जरूर बने रहें, और इसको पूरे अच्छी तरीके देखिए, मैंने सारे चोटे-चोटे points को breakdown करने ही कोशिश की है, आपकी जितनी समस्या है, मैंने उनको भी लिखा है, और उसका क्या resolution हो सकता है, मैं ये भी देने की कोशिश करूँगा, तो वीडियो के अंते तक आप जरूर कुछ ना कुछ एक ऐसी tip लेके जाएंगे, जो आपके आने वाली preparation में बहुत काम करने वाली है, चली दोस्त, शुड़ू करते हैं, तो सबसे पहले way to score 99 percentile in physics, देखिए क्या है, आ physics अगर नहीं बन रही है, तो कुछ chapters छोड़ देता हूँ, कुछ chapters कर लेता हूँ, ये चीज़ आप कभी मत करना है, क्यों, तो मेंस का paper आ रहा है, that is not on a tougher side, तो आपको आना तो सब कुछ चाहिए, और कैसे क्या करना है, सब चीज़ आपने तच्छा करेंगे, सबसे पहले important पात आती, that is faith in yourself, make sure करें बेटा, आप इस point of time पे भी खड़े है, अगर आपने कई बच्छों ने इनमें से drop भी लिया होगा, कई बच्छों ने ये भी सोचा होगा, कि आगली साल आपन फोड़ेंगे, पर कहीं न कहीं, down the line, हम अपने goal से थोड़ा से distract हो गया है, तो बेट this is the right time, this is the right time to grab the goal again, अभी भी अगर आप थोड़े बहुत distracted है, बेटा, so don't miss it, ठेक है, क्योंकि अगर आपने इतना समय लेके अपना drop लिया हुआ है, या फिर जिन बच्छों ने भी लिया हुआ है, उनके लिए भी बात भी बोलूँगा, कि competition बहुत टफ है, तो अभी जो अपने थोड़े से goal से distract हो गया है बेटा, आप वापस से आजाओ channel इस पे, लेकिन आने के लिए आप अपने आपको यकीन करना पड़ेगा, अगर आपको खुद पर ही यकीन नहीं है, तो फिर तो भाई दुनिया की कोई ताकत आपको एक्जाम करने से, नहीं रोख सकती है कि रोख सकती है, हर कोई ताकत आपको रोखेगी अगर आपके पस faith नहीं है, ठेक है, लेकिन आपके पस faith है, तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको नहीं रोख सकती है, सबसे बस believe in yourself, अभी भी ज़्यादा समय नहीं हुआ है, अभी आपके पास जो समय है, उसको लेकिन effectively utilize क करना कैसे, तो let us see, सबसे पहले, तो सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगा, कि अगर आप किसी unorganized course में है, जहां पे आपके doubts को time नहीं दिया जा रहा है, या फिर आप ऐसे course पढ़ रहा है, जहां पे syllabus बहुत पीछे चल रहा है, या फिर आपको लग नहीं है कि इस बैट के साथ आप बिलकुल ना जाएं, ठेक है, क्योंकि यह बचा हुआ समय सिर्फ आपका है, और आपकी preparation का है, अगर आपने कोई disorganized batch, अगर माल लीजे, join कर भी रखा है, तो आप वहां से बोलिए, उनको pressure डालिए कि यह हमारा course जो है, वो या तो पहली बात timely हो, औ दूसरा हमें relevancy चाहिए, हमारे frequent test होने चाहिए, ताकि आप अपने track से distract ना हो, clear है, clear है, so we have this RBC 3.0, हमारा rank boosting course है, बहुत सारे ITNs and ITNs हमारे इस batch से लिखे है, यह हमारा legendary batcher, to be very honest, यहां पे हम बहुत ही जादा relevancy से content को पढ़ाते हैं, and we make sure कि timely हम आपका course ज़रूर batch की details आपके लिए डाल रखी है, यह batch अभी recently start हुआ है, तो जादा ऐसमें ऐसा कुछ नहीं है, you can actually join it right now, this is for both offline and online, now, moving on, the second important thing is accessing yourself, this is the game here, sorry, this is the game here, तो अभी अगर मैं बात करूँ, assessing yourself का है, कई बच्चों को बहुत pseudo feeling रहती हैं physics में, यह जितने ही मैंने पांचों के सबसे पहली चीज़ को आप फेस करते हैं, that is, sir, I know the concepts but can't solve, यह maximum students की category होती है, sir, मुझे concepts तो आते हैं, पर मैं सवाल नहीं बना पाता हूँ, देखिये, सवाल नहीं बनाने का reason क्या है, सवाल नहीं बनाने का reason क्या है, सवाल नहीं बनाने का reason दो हो सकते हैं, या तो आपने practice इस तो करी है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ आपने PYQs के solution देख के practice करी है, या फिर class में बताया गए सवालों को ही पर practice करी है, उसके अलावा आपने pen down नहीं किये चीज़े, if you belong to the first category, बेटा, it's high time now that you start penning down all the PYQs from past 5 to 10 years, minimum, अगर आपने अभी तक pen down वाली आपकी problem है, तो आपको बहुत दिक्कत होती है, तो आपको concept तो आता है, पर आप solve नहीं कर पाते हैं, इसके लिए आप एक और चीज़ कर सकते हैं, अगर आपको concept आते हैं और आप solve नहीं कर पाते हैं, तो आप make sure करेग, जहां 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 आपने concept सीखे हैं, जहां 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 आपक वह बहुत अच्छे कोश्चन करते हैं, जब दुबारा उस कोश्चन पर आते हैं, तो दुबारा हमसे होता नहीं है, क्योंकि हम उस concept से out of touch हो चुके हैं, concept सिर्फ वह नहीं है, जो class में पढ़ाई गए theory है, concept वह हर चीज है, जिससे आपका सवाल असान बनता है, तो जहां जह भी देखे हैं, जो शायद exam में अच्छा perform नहीं कर पाते हैं, पर यह जो performance का rate है, मतलब ऐसा नहीं है कि आप बहुत अच्छा पढ़के गया तो आग्या हो, exam आपने एकदम ही बरबात कर दिया, right, it could deviate है, यह मतलब maximum से maximum 20% या 25% होता है, मतलब आपको 100% चीज़े आती थी लेकिन आप score सिर्फ 80% या 70% कर पा रहे हो, तो इस चीज़ को कम कैसे करें, right, इस चीज़ को कम कैसे करें, तो इस चीज़ को कम करने का सिर्फ एक ही तरीका है छोटे, maximum से maximum number of mock test देना start करें, जब maximum number of mock test दो गया, और उसमें हर एक mock test के बाद, आप अपने को analyze करके, अपने strategy जी बदल ही है, कभी कबार क्या होता है, आपको समझ में आता है, यार पहले मैंने maths उठा ली, तो मुझे पता चला, कि यार, maths करते करते इतना समय बजगिया, कि आखरी मैंने physics उठाई, तो मेरे को physics में ही marks नहीं है, मेरे को समय कम पढ़ गया, right, this could be one thing, right, the second thing is, जब आप exam में बैठ रहे होते हो, जब सवाल कर रहे होते हो, तो आप बहुत जादा conscious होते हो सवाल को लेकर, कही के बार क्या होता है, जब हम से पहला सवाल नहीं बनता है, जब हम से पहला सवाल नहीं बनता है, तो हम दूसरे में उतना input नहीं नहीं पाते है, आपका input भी वैसे ही गर आपको दिमाद में आपकी पॉजटिवनेस बरकरा रहनी चाहिए आपको यह सोचने चाहिए आप अपने दिमाद में यह मान के चलो आप हीरो हो भाई ठेक है कि नहीं आपको आप इग्ज्जाम से पहले आपके अंदर फिलीं है जरूर उने चाहिए कि आपको आता सब कुछ है आप यह मत सोचे एग्जाम से पहले आ रहे यार मैंने यह भी नहीं पड़ा मैंने यह नीए भी नहीं पढ़ा क्योंकि तुग तुम कहीं पूछ लो मुझसे आ गया तो make sure करें ये वाली चीज़ जो मैं बोल रहा हूँ I can solve but not an exam ठेक है, try to improve it improve करने के तरीके क्या है, आप maximum exams दे सकते हैं, जितने mock test वो आप दे और mock test में analyze करें कि क्या-क्या गलतिया रह गई उस paper को आके दुबारा से देखे अरे यार ये गलती थी और mark करें, remark लिखें कि नहीं ये गलती हमें नहीं करनी है आप देखेंगे कि आप जैसे जैसे दो या तीन mock test देंगे, ये गलती आपकी 25% से minimum आप 15% पर तो आई सकते हो, उसके आगे के लिए आपको और data determination चाहिए but that's quite good आपको जतना आता था, आपने उसका 90% दिया, 85% दिया very good, to be very honest, ठीक है चलते हैं आगे की तरफ, my efficiency is low this is the thing, my efficiency is low मतलब मैं क्या करता हूँ, मैं सवाल तो करता हूँ लेकिन सर मेरी negatives बहुत होते है इतने negative होते हैं, सर negative होने का reason क्या है negative होने का reason है, lack of preparation आप इतना risk नहीं लेना है छोटे कि exam ही risk पर आ जाए, ना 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 थेका है आप इतना risk ना लीजिए, आप एक काम करिए जब तक आप shore ना हो, ठीक है और इसका तरीका मैं बताता हूँ, आपको शौर्टी होने का आपको यह demand में पहले से clear होने चाहिए आपको कौन से यूनेट्स बहुत आती है, और बहुत, माले जेकाल को कई सारी यूनेट्स बहुत आती है जिसे मालों मेरे को, भाईया मेरे को mechanics आती है, सर मुझे Electrodynamics आती है, मुझे HNT आती है, Heat and Thermodynamics तो मैं क्या करूँगा, उन questions के अंदर मैं अपनी capacity को जाधा push करूँगा, लेकिन अगर मझे कोई ऐसी चीज जिसमें थोड़ा सा मुझे डर है भाईया, यह आला concept मुझे नहीं आता है, उसके अंदर अगर मेरा perfect answer नहीं आएगा तो I want ticket, correct है कि नहीं, आप बुद्धी वहीं लगा सकते हैं, जहाँ पर आपने चीजे अल्रेडी पढ़ रखी हो, जहाँ चीजा आप थोड़ा सा डिबेट कर पाए खुद से, अगर आप खुद से डिबेट नहीं कर पा रहे हैं, किसी सवाल के अंदर, then don't blindly mark it now my friends, all right, और यह भी कहाँ पर, कहाँ पर, कहाँ पर, कहाँ पर डिबेट कर पाऊगे, आप जाओ जो concept आपने बहुत अच्छे से पढ़ रखा, तो make sure करें, यह आते हैं अपने बढ़िया वाली कटेगरी के लोग, यहाँ पर आते हैं, सर, physics में तो matter close है, ठीक है, यह है, बढ़िया, सर, physics में तो matter close है, ठीक है, तो जो matter close वाली जनता है अपनी, ठीक है, उनको मैं आपको बस यही चीज़ सजेस्ट करना चाहूँगा, कि मैंने कुछ chapters यहाँ पर बता रखे हैं, make sure करें कि आप यह chapters तो जरूर ही करके जाए exam में, right, क्योंकि यह वो chapter होंगे जहां से आप आसानी से कर भी सकते हैं, थोड़े formula based भी question आते हैं इसके अंदर, और आप minimum, मतलब 40 number या 35 या 50 number के बीच में आप score कर सकते हैं, जो लोग हैं, I know nothing John Snow वा students have already done, 40 to 60% and less than 40%, right, so, जो 70% से जादा students हैं, उनको मैं अभी सिर्फ और सिर्फ यही recommend करूंगा everyone, कि जिनने 70% sleepers cover कर लिया है, वो पूरी की पूरी चीज़े हैं, mock test practice पे cover कर दे, पूरा focus अभी अपना mock test पे लगा दे आप, ठीक है, जितने mock test दे सकते हैं, आप दीजिए, ज maximize your number of questions doing capability, right, आप जब तक exam देने नहीं जाओगे, जब तक exam hall में नहीं बैटोगे, तब तक आपको यह चीज़ फील नहीं होने वाली है, कि यार, यह गलती हैं, जो मैंने analyze करी, भाई, यह चीज़ अब नहीं करने हैं, आपको exam के hall में जाने पले पता होनी ची़े, right, तो य उसी की preparation है, करेक्ट है की नहीं बच्चे है, तो इस चीज़ का आप बहुत अच्छे से ध्यान रखें, तो आप जो 70% से उपर है, blindly go for mock test, पर मैं इनको यह बोलूँगा, जो बचा हुआ 30% slavers है, वो क्या इन चैप्टरों में से आता है, जो आगे मैं भी बताऊंगा, इस आप यहां पर खड़े हो, यहां पर अभी कई बच्चे होंगे, क्योंकि कोचिंग में अभी जो slavers हुआ होगा, अधिकतर जगह वो 60-70% ही हुआ होगा, तो आप मैं ऐसा मानता हूं कि आप अपने level पर 40-60% के बीच में होंगे, अचा अगर कई students है, तो उनके लिए क्या कर आप मिनिमम एक प्रोटोकॉल फॉलो कर ले, क्या प्रोटोकॉल फॉलो करना है, कि अगर मैं कोई भी चेप्टर पढ़ रहा हूं, तो सबसे पहले उस चेप्टर का जो भी कोचिंग के दिया हुआ DPP होगा, वो करूंगा, अगर आपके पास समय बचता है, अगर आपके पा करनी है, जो 40-60% वाले काटेगरी में फॉलो कर रहा है, जो 70% से उपर वाले काटेगरी में फॉलो कर रहा है, देकन आपके प्रोटोकॉल्स प्रोटों, तो सबसे पहले तो एक बात यह चीज देखिये, आप अभी पैन डाउन करिये, और आप यह देखिये, कि कितने यून हैं, और कितने में आप कमफर्टेबल हैं, कमफर्टेबल का मतलब ऐसा है, कि सवाल आए अगर मेरे पास, तो मुझे किसी और प्लैनेट का ना लगे, मुझे लगे, कि हाँ यार भाई, यह तो मैं पढ़ा हूँ, या फिर मैं कर सकता हूँ, बद सिर्फ कमफर्टेबिलिटी लगे, आप बहुत अच्छे से, अच्छे तरीके से, आप क्या कर सकते हैं, आप उसके लिए, आपके जौनसे वो important chapter है, जहां से आप अपनी डूपती नईए को पार लगा सकते हैं, लेकिन I would still recommend क्या कि मेंस में आपको पढ़ना बहुत जादा है मतलब उपर की चीज़े सारी आपको आनी चाहिए but still I would recommend कि भाई आपके पास एक guide होना चाहिए मतलब एक mentor होना चाहिए जो आपको तरीके से guide करें पर मैं आपको यही guide करना चाहूँगा जो आने वाले chapters का मैं नाम ले रहा हूँ यह तो must है बचे हुए समय में सबसे ज़्यादा इन पर focus करके इनका matter close करने की कोशिश करो alright everyone तो बाकी जो बचे हुए chapters हैं मतलब इनके अलावा जो बचे हुए chapters हैं उनको आपको कैसे जाना है that we will discuss in next slide now moving on तो यह बात कर रहा था मैं साथ में एक और point है that is relative sorry relevant material solving आप हर कुछ solve नहीं कर सकते हो this is high time this is high time बेटा कि अगर आप हर कुछ solve करने जा रहे हो तो आपका time बहुत ज़्यादा miss manage होने वाला है तो make sure करें कि आप हर कुछ solve ना करें relevant solving करें PYQs करें class के दिये गए notes दें और बहुत अच्छे से revise करने को उनहीं को कोशिश करें जो आपके पास limited resources है टेक है it's not time to explore if you have if you are fallen in these two categories all right everyone see so आगे की तरफ शलते है so must do chapters के मैंने नाम लिखे है तो modern physics the first one the semiconductor physics current electricity thermodynamics geometrical optics and waves ये तो ऐसे chapter है जो आपको बिल्कुल ही करने है बहुत अच्छे तरीके से इनके नाम मैंने specifically इसलिए भी लिखे है क्योंकि कुछ-कुछ chapters इसमें बहुत ज़्यादा favorable है mains point of view से और ये chapter ये ऐसे भी है कि जिदने अभी बिल्कुल कुछ नहीं भी पड़ रखा है they can easily cover it easily तो नहीं कहूंगा but yes they can cover it क्योंकि थोड़े बहुत formula-based chapters है right आपको बस थोड़े formula के implications आने चाहिए mains point of view से I am talking about तो आप इन chapters को बहुत असानी से cover कर सकते है this can be quite 5 के बाद 6 चचा तो this can be quite a मतब ये aggressively आपको प्रिपर करना है you have to be quite aggressive on these chapters alright now moving on मैं आपको सबसे बढ़िया टिप देता हूं session की कि आपको रिवीजिन कैसे करना है this is the process where you have to be very cautious रिवीजिन का सीन सिर्फ इतना सा है अगर आप mechanics revise कर रहे हो then it must follow the 3070 rule then you must spend your 30% of time on concepts while 70% of time on solving problems did you guys get it or not बिल्कुल सही सर 30% साथ 30-70% किस पे करना है आपको ये ये mechanics की बाद करना हो पूरी right now moving on the next thing 50-50 for electrodynamics कैसा करना है आपको 50-50 for electrodynamics मतलब electro start से लेके AC तक 50% मतलब जो समय है आपका concept building पे उतना है देंगे जतना सवाल पे दे रहे हैं and the last is that is 40-60 miscellaneous जो बाकी बचे chapters है सही है कि नहीं जो बाकी बचे chapters है उनके आप 40-60 correct है मतलब 40% आपको sorry उल्टा हो गया यह क्या आप लोग जो जो कर्मेंट में दीचे लगके बताईये या या आपको इससेशन चाहिए के नहीं जितने भी must do chapters है या फिर जितने भी important chapters है उनके important topics की कहां से आपको सवाल बनाने है और कैसे बनाने है that we will definitely discuss in our next video so I'll make sure once again start making short notes now the first important point once more क्या अगर अभी तक आपने short notes नहीं बनाये बटा make sure करें आप अपने short notes बनाये और बहुत अच्छे सो short notes को follow करें because this is the high time to make a short note and revise it frequently आपको हर week short note revise कर नहीं है या आप अपने एक daily routine में डाल ले and I hope everyone get their dream college and dream life तो मैं इसी के साथ ही आशा करता हूं कि आप लोग अपने जिंदगी में बहुत happy रहें बहुत खुश रहें and once more happy new year to all of my students across India So that's it for today class Thank you for patient listening